यह बहराई जिले की मेन मार्किट है पीपल चौरहा और आज हम यहां के जो अस्थानी लोग हैं दुकंदार हैं इसमें हिंदू भी हैं मुस्लिम भी हैं सबसे बात करेंगे बुल्डोजर को लेकर जो बाबा का बुल्डोजर है उसको यह किस नजरिये से देखते हैं हम एक एक करके सबसे बात करेंगे इसमें बहुत सारे हिंदू भाई भी हैं मुस्लिम भी हैं उनका क्या नजरिया है इस बुल्डोजर को किस तरीके से वो देखते हैं क्योंकि बाबा का बुल्डोजर जब ही होगा अपड़ादी काफ्ते भी हैं लेकिन कई बार ऐसा भी होता है उसमें बड़ा गरीबों का नुक्सान भी हो जाता है वरीबों का तरिशान होते हैं वो तो यह बड़ा गलत होता है तो आप मुस्लिम समुदाई से हैं आपका कहना है बुल्डोजर जो चलता है वो अच्छा है लेकिन जो उसमें गरीब पिस जाते हैं यहूं के साथ जो घुन पिस जाता है यह गलत है कुछ लोग और यहां पर मौजूद हैं उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे उनकी क्या राय है क्या नाम है आपका उसमें बहुत सारे होते हैं किस नजरीय से आप इसको लेता है आम तोर से देखा जाता है ते हैं ठबाते हमार्षक बना लेते यह तो घर बनाले। पर रोड बना लेते हैं यह तो जिम्मेदारी प्रसासण की होते है उसको ठीए को पास न करे या वो गलत हो तो उसके ऊपर एक्सन ले क्योंकि एक्सन जो होता है पचास साल साथ साल कई बार तो ऐसी नोबत आती है कि सौसाल से बने रहते हैं बेडिबलूडू विभाग में यह नियम है कि हाइवे भी कितना स्राइब भर भर बनाना है आप इस राग भर नहीं बना सकते अब बनाएंगे तो आपको गिराएगा जाएगा जो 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 खाने वाला होता है वो चाहेगा कि हमको पेड़ भर मिल जाए अगर उसकी जमीन एक बिस्वा तो सोचेगा हम थोड़ा आगे बढ़ जाए वहां पर हमको और गारी पार्किंग कर मिल जाए तो कहीं न कहीं क्या इसमें आप प्रसासन के गलती नहीं मानते हैं प्रसासन को चाहिए कि गरीब को भी ख्याल लगए और अगर कोई कहीं गलत बना रहा तो उसको सामिल थे उनको नोटीस मिली इसको आप किस मजरिये से लिए मानना है कि हावे में 120 को चोड़ा जाना यह पीड़ोजर को लेकर क्या तहेंगे अच्छी है लेकिन वह सिध्धानतों पर नियुमों पर चलेगी तो यह बीजे जी है इन्हों ने बताया बुल्डोजर नीती अच्छी है लेकिन सिध्धानतों पर चलना जी है यहां पर एक साथी और है वरिष्ट हैं उनसे भी बात करेंगे क्या नाम होगा सर आपका ताहिर नाम है माराथ नाहिए बाबा का बुल्डोजर तो किसी से छिपा नहीं है यूपी क्रिमनल है तो बिल्कुल उसका घर की राजुजर ने असनाबूर करते ना चीज़ लेकिन उसके चक्कर में बहुत से निर्दोस लोग ऐसे लोग जो निर्दाने विचारे कमरोज जली कमाख आ रहे हैं वो भी उसके जद में आ जाते हैं अब रही गई बात लीगल अनलीग कनी करते हैं सिग्या जाते हैं उसको किस तरह से तो ऊपर से कुछन फूरे कुछ को से तब यह काम होता है अभी अगर कोई दंगा वहां ना हुआ होता, आप सोचिए, कि वहां कहीं कोई इस तरह की नोटिस नहीं जाती, ठीक है, तो हुआ, उसकी परकिरिया में यह सब हो रहा है, उसमें लोग फसे हैं, और कहीं से यह कारवाई रोकी भी गई है, अदालतों ने रोकी है, तो कहीं न चाहिए, तो इस तरीके से इंसाफ करेते हैं, तो योगी कोई इंसाफ पसंद होना चाहिए, और अगर कोई किर्मिनल है, तो उसका घर गिरना चाहिए, लेकिन अगर किसी ने कुछ नहीं किया है, तो उसके साथ यह नहीं होना चाहिए, अपने सब्दों में इन्होंने बु सोच है आपने अक्सर देखा होगा जब इस तरह की बात आती है तो क्रिमिनल का नहीं साथ में और घर गिरते हैं यह गलत है उनका सरकारी जमीन के उपर है अब तो उसको भी अटाना की है लेकिन उसमें न्याय होना चीए हर जिश्ट से कि गलत किसी के साथ है अचा यह बताईए अपराधी जो होते हैं जब उनकी साख फुलती है जब पता लगता है वो अपराधी है उनका प्रमुकदमे दर्जें सरकार तभी क्यों बुल्डोजर एक्सन लेता है इससे पहले क्या होता है प्रसासन के रिपोर्ट उसमें नहीं सौप सकता है कि अपराधी है अगर प्रसासन फेलियर ना होता तो यह घटना नहीं जा रहा है उसमें हिंदूों के मकान भी है मुस्लिमों के हैं इसको किस तरह से लेते और अगर बात की जाए अपराधी का तो सिर्प वो एक मक रास्ता यही कि बुल्डोजर चल जाए उसकी जमीन है उसने खरीद रखा बले ही वह अपरादी है उसका और भी रास्ता होना चीए रास्ते तो बहुत सह दूसरा भी अपनाया जा सकता है रास्ता उसको जड़ने देने का रास्ते तो कहीं है कानून ले अब मानने की बात है क वाल समीने तो यह भाविराइज जिले के लोग हैं अलग-अलग लोग हैं अलग-अलग बुल्डोजर को ले कर बाते कर रहे हैं ऐक साथ की बुल्डोजर को ले कर जो बाबा का बुल्डोजर है उसको ये किस नजरिया देखते हैं ये गलत है जो बिस किया तो पहले उसको आप सजा दीआ बाकि जो रहा कवाल कि करे कोई और भरे कोई और कि यह करने को किया है एक आदमी ने उसमें पिज गया करने 500 आदमी यह गलत तो बहराइज जिले की लोग हैं बहराइज की मेन मार्किट है लोगों ने बुल्डोजर को लेकर अपनी अपनी राय दी अब यह देखने वाली बा अब बाली कोई सुटस्ब